नमस्ते गूड इबनिंग मैं हूं सुभीर स्वागत है आपका एक और वीडियो में आज हम जा रहे हैं साथलित थर्माल पार स्टेशन और मोत और काली मंदिर जो की पंचित डेम की और है और ये प्रुलिया डिस्टिक में स्थीत है वहाँ लक्समी पंडल का उद्गाटन है और कल सुभा को जाएंगे बगड़ाई चंडी मंदिर और उसी के पास है मोत और काली मंदिर जो की बहुत ही जगरत मंदिर है ये रोड है नहीं थाटी टू ये टाटा धनबाद दो सहर को जोड़ती है ये ब्रीज है कुमारी ब्रीज जो की मेरे गाउं की करीवी है और ये नदी है कुमारी नदी और ये में बाइं जो पहाड़ देख रहे हैं ये हैं और अजोटा पहाड़ यह है इस्पोंज एंड इस्पाथ फेक्ट्री जो की को रंग में है इसी के दाएं और है एक तलाब पूरा तलाब में कमल के फूल खिले हुए है देखने में भी बहुत सुन्दर लग रहा है कुछ ही देर बाद हम पहुंच गे कांटाडी रेल गेट यहां तो रेल गेट बंद है मालगाडी निकलने के बाद हम लोग चले पूलिया की ओर मालगा टाएं वाज वांट तो मालगा मजा आएं यहां तो झाल झाल दाएं और जो चिमनी देख रहे हैं ये एक लक्सा फेक्टरी मतलब हम लोकाली इसे बोलते हैं लक्सा फेक्टरी हुआ करता था ब्रेटिस जमाने में तामना में है ये फेक्टरी अब हम पहुँच चुके हैं पुलिया के एक मोस्ट एक्सिडेंटल एक प्लेस में यहां दो रोड मिलती है एक है एनेच थाटीटू और एक है इस्टेट हाइवे फाइव यहां पर लोग बीना देखे रोड क्रस करते हैं इसलिए मोस्ट एक्सिडेंट होता है यह देखिए बीना इंडिकेटर दिये ही नेचनल हाइवे पर चाट रहे हैं राट साइड में दिखाई दे रहा है कंगसावती रेलवे ब्रीज यह हैं कंगसावती रोडवे ब्रीज नदी में पानी बहुत कम है एक्चुली इदर बारिस भी टिक से नहीं होती है इसलिए ज्यादा तर समय यह नदी सूखी रहती है अब संसेट का समय हो चुगा है सू लेकिन अभी भी चमक रहे हैं और नदी के बीच में बहुत सारे कांसफुल दिखाई दे रहा है इसी नदी के उस पार है पुड़िया टाउन दाएं और है सिमुलिया सुसान काली मंदीर यहां रोड थोड़ा खराब है पुड़िया करेश करने के बाद हम जा रहे हैं आद इसनो मिशन और इसके थोड़ा सा आगे है पुड़िया मेडिकल कॉलेज राइट साइड पर इसी रोड के आगे है मेडिकल कॉलेज और यह है क्रिसक बजर पुरुलिया सामने मेडिकल कॉलेज के विल्डिंग दिखाई दे रहा है सामने एक लक्समी पेंडल दिखाई दे रहा है अब हम पहुँच गए है सामतल्डी लक्समी पेंडल में जो की सामतल्डी विर्सचों के स्पोर्ट सेंड कल्चरल कलब की और से आवजन किया गया है यह है यहां का पेंडल अभी हम लोग जाएंगे इसके अंदर झाल अब जाएंगे विर्सचों के लिए आटा है कίν dov上 है लगना कटिन अप्रेन का नहीं सही और विए और ऐसे कि लगा कर्णे हैं कि दो अष्ङ के अष्य जिड़ कटि लुट साबश हैं। कि इनने के बाद हम लोग चलें थामल पारेस्टेसन देखने के दिये हैं यह हैं बिर्सा मुंड़ा चौक सांतल्डी ंज सिर्ण के रहे हैं कर दो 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 लेप्ट स्वैंड में है थर्मल पाउर प्लैंट सामने जो लाइट चांग रहा है वो दोनों हैं पाउर प्लैंट के जिम जिसे दोई निकलती हैं सामने अंदर जाने का रस्ता करकाओन लगा करें आपके जिसे दोई के थाहें आपके दोई खनाता प्लैंट सेयां वाई प्लैंट झाल झाल यह है मंगेट यह है मंगेट जला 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 देखने के बाद हम बापस आ रहे हैं तो देखा मंडल के पास और भी छूटा सुंडला लगा हुआता यह है यह है यह है यह है यह है यह है यह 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 पुक्त रहुजार आप्पड शीर बंग कर दोरण इसके बात हम लोके वोंगे शीपर मोकेट यहां पर लिखा हुआ है आइलाब एस्टिजियस मतलब संतली थार्मल पाउर स्टेसिन यहां पर सब कुछ मिलता है यहां पर गुम रहे था तो देखा काफी सारे कुछते लेटे हुए थे यहां परिखा है क्या ग्रां ये रेन्या का इस्टेज कुई बग्राम होतो एंई प्योर्टिया बग्राम होतो जो आए का दो नो और दो वो कि नेक्स्ट टे हम सुबा सुबा निकल गए मोट और काले मंदिर की ओर जो कि यहां से 20 किलोमेटर होगा साइद यह हैं यहां का सोलार पार्क जो की काफी बड़ा है इसी सोलार पार्क से पूरा टाउन में बिजली सप्लाई होती है लेप्ट साइड में बार्ट प्लैंट के दोनों चिम्मों दिखाई दे रहा है यह है मेंगेट कुछ दूर जाते ही हमको दिखाई दिया प्लांट के और जाते हुए रेलवेट ट्रैक अभी हम जा रहे हैं कोल वासरे की और यह है कोल वासरी यहां पर कोईले को पानी से दुआ जाता है लेकिन अब यह सब बंद हो चुकी है निकलने के समय हमको देखने को मिला कोईले वाले रेली इंजिन जो की इंडियन कौब्मेंट की नहीं है यह यहां का पार्ट्रोनल इंजिन है उसके बाद हम लोग आ गए हैं रख तलाब की और जहां पर कोईले की रख फेका जाता है यह तलाब लंबाई में करीब एक किलोमेटर और चोड़ाई में भी करीब एक किलोमेटर होगी और गहराई का तो पता नहीं मोट और काली मंदिर की ओर जाते हुए हैं प्राइगुचा अर्मान जी दिखाई दिये हैं तो हम रुख गए यहीं है बगड़ाई चंटी माता के द्वारपल मंदिर के दिवाद पर बाएं और पंचमंखी हनुमान और दाएं और छाती चिर के प्रभुश्री राम और मातसीता को दिखाते हुए हनुमान जी अंदर जाते ही हमको चार मंदिर दिखाई दिया दाएं और हैं हरी मिला बाएं और हैं रादा कृष्ण मंदिर और साथ में गोर निताई जाके माताचंडी के मंदिर अभी पुजा चल रही है अंदर और फिर ये सिवजी के मंदिर है यह जो सारे उलटा लगता हुआ मिक्ट के लोटा देख रहे हैं यह सब यहां के मनत माइने पर चगाते हैं लोग उसके बाद आनली हम चले तुबकाली मंदिर के ओर हम पहुंच चुके मोट और काली मंदिर में बाहर से एक बाद जुम करके आप लोगों को दिखाता हूं क्लियर नहीं दिखाई दे रहा है पास जाके दिखाता हूं कि यह माकाली और इसके नीचे जो लाइट देख रहे हैं यह सुरी देवीन के चरण यहां पर बिजली कड़कती है कहा जाता है कि पहले यहां से माता हर्षोज भाव जाती थी और सुबा लोगों को कहें और जाके दिखाई देती थी इसलिए माता को लोगी की बेड़ी से आज भी बन के रखा जाता है पहले यह जगा इतना सापसुत्रा नहीं होता था यहां जो भी सापसफाय करने की कोशिश करता था उसके उपर बिजली गिर जाती थी और उसी समय वो मर जाते थी यह है बली देने का इस्थान यहां पर पाठा मतलब बक्रा बली दिया जाता है और यह है माता कम त्री सूल जो कि मंदिर के बाहर रखा हुआ है वहां से खराते समय रास्ते पर यह फैक्टरी दिखाए बढ़ता है इसका नाम है ब्रेबो स्पोंज एन इस पर्थ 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 लिमिटेट काखी बड़ा है बैसे यह है इन्या का मेंगेट को वहां है अज़क्के बड़ से का 2 जर्थे जह है कि अचरो प्री जाय भर्थ पर्री जान इस पर्थ पर्थ बड़ता है अज़क्य च्रभब पर्शोंडा़ ग्रेबोंड़ता है